मेरे प्रदेश के लोगों ने राम राम। हरियाणा तक चैनल के यूट्यूब कुणबे पे एक मिलियन सदस्य हो गए हैं। आप सारा का इस प्यार खातर, इस प्रेम खातर, इस सहयोग खातर बहुत घना शुक्रिया।
कोऑर्डिनेटर बनाए हैं उनमें से अधिकतर लोग वो हैं जो कांग्रेस विचारधारा के नहीं हैं। जब पहले ही तय हो चुका है तो ये, ये आई वॉश है, इसको कि, किस लिए ऑब्जर्वर बनाए भेजे जा रहे हैं। अगर मैं Bhupinder Singh Hooda के साथ नहीं हूं तो मुझे कुछ नहीं बनाएंगे। ये है कि Bhupinder Singh Hooda सरेआम भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले हुए हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं हरियाणा तो इस समय हमारे साथ जो कांग्रेस के दो दो पूर्व मंत्री हैं, एक तरफ हमारे साथ Krishnamurti Hooda, दूसरी तरफ सुभाष बत्रा जी हैं। सर, जिस तरह से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिस तरह से कांग्रेस का लगातार संगठन नहीं बन रहा था और अभी बनने के प्रयास किया जा रहा है, उस पर क्यों सवाल उठा रहे हैं?
उस पर सवाल इसलिए उठा रहे हैं कि जो कोऑर्डिनेटर बनाए हैं उनमें से अधिकतर लोग वो हैं जो कांग्रेस विचारधारा के नहीं हैं, जो दूसरी पार्टियों से आए हुए हैं, जो कांग्रेस के 20-20, 50-50 साल से जो कांग्रेस में है, उन लोगों को इग्नोर किया गया है, इसलिए हमें पीड़ा है। और वो लोग बनाए हैं जो जिनको एबीसी नहीं कांग्रेस की पता। हम ये मांग कर रहे हैं आज आपके माध्यम से कि कांग्रेस में ये कोटा सिस्टम खत्म हो जाए कि Bhupinder Singh Hooda के इतने, kumari selja के इतने, Kiran choudhary के इतने, Randeep Surjewala के इतने, कैप्टन अजय सिंह के इतने। ये जब तक रहेगा कांग्रेस कभी मजबूत नहीं हो पाएगी। आज सिस्टम क्या है मैं आपको पहले बता देता हूं कि रोहतक का प्रधान कौन होगा, सोनीपत का प्रधान कौन होगा। जब पहले ही तय हो चुका है तो ये, ये आई वॉश है, इसको कि, किस लिए ऑब्जर्वर बनाए भेजे जा रहे हैं। और दूसरा मैं एक और बात कहना चाहता हूं आपको कि मैं सीनियर मोस्ट हूं आज। बत्रा साहब तो उन्नीस सौ इकहत्तर से, मैं उन्नीस सौ चौहत्तर से हूं कांग्रेस में। भाई आपके अलावा सीनियर मोस्ट हूं मैं,
चलो ठीक, जी जी।
आपके अलावा सीनियर मोस्ट हूं। आज ये हालत है कि मुझे कोई कहीं में कोई जगह नहीं है, और ये हालत है कि आने वाले टाइम में भी मुझे कहीं जगह नहीं मिलेगी। आज अगर मैं Bhupinder Singh Hooda के साथ चला जाऊंगा तो मुझे डेलीगेट भी बना देंगे, एआईसीसी का मेंबर भी बना देंगे और जिला प्रधान भी बना देंगे, जो मैं कहूंगा वो बना देंगे। अगर मैं Bhupinder Singh Hooda के साथ नहीं हूं तो मुझे कुछ नहीं बनाएंगे। आज हालत यह है कि Bhupinder Singh Hooda सरेआम भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले हुए हैं। आज वो कभी नरेंद्र मोदी के खिलाफत कोई एक भी उनका भाषण नहीं आता, अमित शाह के खिलाफ उनका कोई भाषण नहीं आता। तो जो आदमी बीजेपी से मिला हुआ हो, उसको Haryana Congress की कमांड किस लिए दी जाती है? हमारा सवाल ही यह है कि मैं एक और बात कहता हूं कि मैं बाप बेटा को चुनौती दे रहा हूं सबके सामने, पत्रकारों के सामने, कि मैं तो सिर्फ एक बार एमएलए रहा हूं, एक बार मिनिस्टर रहा हूं, ये आठ बार एमएलए रहे हैं और पांच बार, आठ बार एमपी रहे हैं और पांच बार एमएलए रहे हैं, दस साल चीफ मिनिस्टर रहे हैं। मैं Bhupinder Singh Hooda के गढ़ी सांपला कलोई में जनसभा करूंगा, अगर वो मेरे से बड़ी जनसभा कर लेंगे मैं उनके साथ आ जाऊंगा। मैं चैलेंज कर रहा हूं बाप बेटा को कि वो मेरे से बड़ी जनसभा नहीं कर सकते। और मैं दिसंबर के महीने में गांव मकड़ौली, जो गढ़ी सांपला कलोई का एक गांव है, उसके अंदर जनसभा करूंगा और रिकॉर्ड भीड़ करूं, करूंगा। आज Haryana में बहुत कम आदमी है, पांच सात आदमी, दस आदमी है जो दस हजार आदमी इकट्ठे कर सकते हैं। मैं लोगों से जुड़ा हुआ हूं, मैं दस हजार से ज्यादा आदमी इकट्ठे करूंगा, लेकिन मुझे Congress में कोई जगह नहीं मिलेगी। क्यों कि मैं रोहतक में हूं, रोहतक में बगैर Bhupinder Singh Hooda के किसी को अपॉइंटमेंट नहीं मिलेगी। तो आज इन चीजों के खिलाफ हम ये, हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है।